हेलो फ्रेंड्स, amina boutique में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको फ्रंट में ए और वी प्लेकेट का नेक डिजाइन बनाने का तरीका सिखाऊंगा। दोस्तों ये जो गला होगा ये बहुत ही सिंपल वे में होगा और साथ ही जब आप इसे देखेंगे तो ये ए शेप में भी आएगा और साथ में वी में भी आएगा। तो इसको बनाना कैसे है तो ये मैं आपको पूरा अच्छी तरीके से समझाऊंगा। पहले आप इसको अच्छी तरह समझ लें। दोस्तों ये जो गला है ना ये कुर्ती स्टाइल में है। इसमें बैक गला हसियत बनेगा आपका तीन इंच या डेढ़ इंच के आसपास, जैसे होता है ना जीरो गला तो डेढ़ इंच से गोलाई ले ली। तो इसके अंदर जितना भी आपका तीरा होगा आपको तीरा पूरा रखना होगा, ठीक है। और साथ ही दोस्तों इसमें जो आर्मोल लेंथ होगी आपको अपनी कॉलर वाली कमीज के हिसाब से कटिंग करनी है। अब आते हैं दोस्तों गला बनाने पे। तो गले का जो यहाँ पे डीप है वो यहाँ पे दोस्तों सात इंच। तो हमें क्या करना है, गले का ब्रॉड कम से कम इसमें रखेंगे हम साढ़े तीन, यानी कि सात इंच का ब्रॉड रखेंगे। ये डबल में है साढ़े तीन। अब गले का डीप है सात, तो हम यहाँ पे तिरछे में इसको दोस्तों साढ़े सात नापेंगे, लेकिन मैं यहाँ पौने आठ नाप लेता हूँ। अब इसको इंची टेप को देखिए ऐसे ही रखना है और इस निशान पे इसको इस तरीके से दोस्तों निशान लगा लेना है। ध्यान से देखें, ये हमने इसको इस तरीके से निशान लगा लिया। अब ये निशान लगाने के बाद हमें सवा इंच चौड़ा यहाँ पे निशान लगाना है। वो कैसे लगेगा, जैसे फुट्टा है दोस्तों देखिए ये मेरा सवा इंच चौड़ा ही है, ठीक है। अगर आपको एक इंच चौड़ी पट्टी चाहिए तो एक इंच यहाँ पे निशान लगा लें, और मैं लेकिन यहाँ सवा इंच का लगाऊंगा तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, देखिए इस निशान से ऐसे रखूँगा इसको और इसको नीचे तक ऐसे दोस्तों निशान लगा दूंगा। ये निशान लगाने के बाद ठीक है, इस जगह पर आप नीचे अंदाज़ा ले सकते हैं, यहाँ पे मैं सवा इंच के आसपास इस तरीके से ये एक निशान लगा देता हूँ। अब देखिए दोस्तों मैंने मार्किंग पूरी कर ली। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, तो ये जो हमने निशान लगाया इस पे आपको ध्यान देना है। तो सबसे पहले मैं इसको इतना इतना कटिंग कर रहा हूँ, ध्यान से देखें, ठीक है। उसके बाद बिल्कुल यहाँ पर इतने ही मार्जिन से मैं ऊपर तक कटिंग कर लूँगा। मार्जिन हमारा एक पैर का है। अब ये वाला हिस्सा जो है हमने जो नाप के कटिंग करना था हमने कर लिया, इसको मैं अभी अलग कर देता हूँ, ठीक है। इसको हम ऐसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इस साइड में दोस्तों हमें ना पेपर पेस्टिंग चिपकानी है, बिल्कुल पतली सी पेपर पेस्टिंग चिपका लें, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी। तो उसके लिए मैं पेपर पेस्टिंग लेता हूँ दोस्तों। ये देखिए मेरे पास पेपर पेस्टिंग है। ये गले को ना प्रेस का इस्तेमाल इसमें ज़्यादा करना पड़ेगा, लेकिन बनने का दोस्तों लगेगी बहुत प्यारी गेटअप इसकी, आप देखना। ये देखिए मैंने पेस्टिंग कटिंग कर ली। इसके बाद दोस्तों मैं इसको ना इस तरीके से किनारे पे ऐसे चिपका लेता हूँ।
फिर उसके बाद दोस्तों इसको हाथ रख लेंगे यहाँ पर, देखिए ऐसे करके, तो ये यहाँ पे इस तरीके से चिपक गया। ये क्यों चिपकाया है आपको हम आगे बताएंगे। उसके बाद इसको हम हटा देंगे। अब दोस्तों देखिए हटाने के बाद आपको एक अंदाज़ा भी ले लेना है। यहाँ पे हमें ना पट्टी लगानी है, सवा इंच चौड़ी जो हमने अभी नापा था, यहाँ से हमें लेंथ नापनी है। यहाँ से जैसे हमने नापी नौ इंच आ रही है, इससे आप तकरीबन चार इंच बढ़ा के तेरह इंच के आसपास की पेपर पेस्टिंग कटिंग करेंगे एक तरफ की, तो डबल में हो जाएगा छब्बीस इंच। तो ये देखिए दोस्तों इसे हमने डबल कर लिया। अब तेरह इंच के हम नापते हैं यहाँ पर। तो ये देखिए दोस्तों ये काफ़ी फालतू ही और फालतू ही रखें, ठीक है, कम ना पड़े, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब इसको ना मैं अपने कपड़े पे चिपका लूँगा, सेम कलर के कपड़े पे। अगर आप कंट्रास्ट बनाना चाहते हो तो कंट्रास्ट कलर के कपड़े पे भी आप इसे चिपका सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं इसको पहले चिपका लेता हूँ और फिर मैं बताऊँगा कि आपको इसे क्या करना है। तो देखिए दोस्तों पेपर पेस्टिंग हमने चिपका ली। अब इसको हम ऐसे डबल में करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमें इस तरीके से प्रेस लगा के इसे डबल में फोल्ड कर लेना है अच्छी तरीके से। कंट्रास्ट कपड़ा लेंगे तो वो आपकी मर्जी है, मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल सेम में दिखा रहा हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से प्रेस कर ली। सेम दूसरे वाले को भी आप इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे पट्टी फोल्ड करके मैंने निशान लगा के इसको कटिंग कर लिया। निशान कैसे लगाना है आपको ऐसे लेना होगा दोस्तों। अब जैसे मैंने फुट्टे के बराबर चौड़ाई रखी थी तो आपको इस तरीके से एक बराबर इसे रखना होगा बंद वाली साइड से, और इसको यहाँ पे निशान लगा लेना है। याद रखें अगर आप पतली पट्टी बना रहे हैं तो आप इंची टेप से निशान लगाएंगे और उसके बाद इसको हम इस तरीके से रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों जितनी गैपिंग आपने यहाँ पे छोड़ी थी कपड़े में, ठीक है, इतनी ही गैपिंग से आप इधर वाले हिस्से को कटिंग करेंगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से दोस्तों। कटिंग होने के बाद अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा, ये हमारी जो है बैक साइड है, इसको हम सीधी साइड करेंगे ऐसे। और अब यहाँ पे ध्यान से देखें दोस्तों, इस चीज़ को अच्छी तरह समझ लें। यहाँ पर हमारा मार्जिन ये होगा, ये वाला हिस्सा और यहाँ पे ये वाला हिस्सा, ठीक है। यहाँ से हमारा ऊपर की तरफ जाएगा, यहाँ से हमारी सिलाई इधर आएगी। तो हमें करना क्या है, ये जो हमने निशान लगाया है, ठीक है, इसको हम इस तरीके से लेंगे, ऊपर की तरफ इतना निकाल देंगे, ठीक है, क्योंकि ऊपर से बाद में कटिंग होकर सेट होगा। इसको हम इतना निकाल देंगे, इसको हम नीचे तक एक बराबर रखेंगे और यहाँ पे जो सिलाई लगाएंगे ये उतनी ही लगाएंगे दोस्तों जितना हमने यहाँ पे निशान लगाया, यानी कि हमने यहाँ पे मार्जिन दिया था। आप देख सकते हैं इतने मार्जिन से सिलाई लगाते हुए आना है कहाँ तक दोस्तों। ये जो आपका नोक बनी है ना, ये वाला, इस पर एक निशान बना लीजिए हम ऐसे करके, यहाँ तक दोस्तों आपको सिलाई लगानी है, ठीक है। फिर जो दूसरी पट्टी है, दूसरी पट्टी को भी दोस्तों हम इसी तरीके से रखेंगे और उसको हम इस जगह से स्टार्ट करेंगे दोस्तों यहाँ पे, और इसको ऊपर तक ऐसे सेम सिलाई लगा लेंगे। तो एक पट्टी में आपको लगा के दिखाता हूँ कैसे सिलाई लगानी है। तो चलिए मशीन पे चलते हैं और आपको ये बना के दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अब इसको वैसे रखूँगा मैं और यहाँ लगा रहा हूँ सिलाई उतने ही मार्जिन से, ठीक है। और याद रखें सिलाई लगाएंगे बारीक धागे से, एक बराबर इसे रखना है, बिल्कुल भी कपड़े को नहीं खींचना। ये देखिए ऐसे रख के आपको यहाँ पे सिलाई लगानी होगी।
अब यहाँ पे आने के बाद यहाँ करेंगे इसे पक्का और यहाँ पर इसको हटा लेंगे, ठीक है। एक तरफ की देखें दोस्तों ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब आपको करना क्या होगा, इसको हम ऐसे घुमाएंगे, अपनी लेंगे दूसरी पट्टी जैसा आपको बताया था, इसको भी हम ऐसे रखेंगे और दोस्तों इसमें भी सेम सिलाई लगानी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसमें भी हम बिल्कुल सेम सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए इसमें भी हम दोस्तों बिल्कुल सेम सिलाई लगाएंगे पक्का करके, इसको बिल्कुल ऊपर तक दोस्तों सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ देखिए दोस्तों सिलाई हमारी लग चुकी है। तो देखिए दोस्तों अब यहाँ पे हमें करना क्या होगा, हमें इसको ऐसे रखना है और नीचे हमने पेस्टिंग लगाई थी, वो इसीलिए लगाई थी। देखिए मैंने थोड़ी ना पेस्टिंग कम लगा दी है, आप थोड़ी पेस्टिंग आगे तक बढ़ा लें। इसका फ़ायदा ये होगा जब आप कपड़े में इसको ऐसे करके, अब ये पट्टी को हम ऐसे उठाएंगे देखिए, और इसकी सिलाई जहाँ तक आएगी, ठीक है, वहाँ तक हमें ऐसे कट लगा लेना है। और सेम हमें इस तरफ भी ऐसे करना है, ऐसे उठाया जहाँ तक हमारी सिलाई लगी है, ये देखिए हमारी सिलाई यहाँ तक लग रही है, हम इसको ऐसे करके कट लगा लेंगे यहाँ तक। अब दोस्तों कट लगाने के बाद हमें क्या करना है, ये वाला जो हिस्सा हमारा ऐसे बचेगा, ठीक है, हम इधर ओवरलॉक कर लेंगे और सेम हमें इस तरफ भी दोस्तों ओवरलॉक करनी है, बिना ओवरलॉक करे ये नहीं रुकेगा, इसलिए ओवरलॉक हम पहले इसे कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे इसे ओवरलॉक कर लिया। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो हमने जो कट ये लगा रखे हैं, अब ये पट्टी आपकी ऐसे फोल्ड होगी, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। और ऐसे फोल्ड होने के बाद ये वाली पट्टी भी आपके ऐसे फोल्ड होगी और ये ना दोनों फोल्ड होने के बाद अंदर की तरफ मार्जिन जाएगा और यहाँ वाला जो मार्जिन है ना, ये वाला देखिए, ये जो कट लगाए थे हमने, ये ऑटोमेटिक अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा। और ये जो पट्टी है, आप इस पट्टी को कहीं भी कर सकते हो, यानी कि ये जो आपकी पट्टी है इसको आप चाहे तो इधर इधर वाली पट्टी को इधर चढ़ा लें या इधर वाली को इधर चढ़ा लें, ये आपकी अपनी खुद की चॉइस होगी। और अब इसे रखने के बाद यहाँ दोस्तों बिना प्रेस के आप ये नहीं बिठा पाओगे, इसलिए आपको मैंने पहले कहा था इसमें प्रेस से ही फिनिशिंग आएगी। आप देखें सिंपल में ही आप देखिए कितनी प्यारी इसकी लुक आ रही है। इसको एक बराबर दोस्तों हम देखें, आप पेस्टिंग हमने जो लगाई थी उसका कारण यही था कि पेस्टिंग लगा के ना फिनिशिंग आ जाएगी। अब देखिए मैं इसमें ना प्रेस लगा लेता हूँ, प्रेस लगा के आप देखना ये ऑटोमेटिक कितना बढ़िया गला फिनिशिंग में हो जाएगा। तो देखिए हम इसे प्रेस कर लेते हैं, पहले एक नॉर्मल सी प्रेस कर रहा हूँ मैं, सिर्फ गला बिठा लेते हैं अभी, फिर उसके बाद यहाँ पे फिनिश करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जब आप ना इसी तरीके से बनाओगे जैसा मैं आपको बता रहा हूँ, तब आप देखना दोस्तों ये बहुत ही प्यारा आपका ये बन के आएगा नेक। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये वाली जो साइड जा रही है आपकी, ये हो गया आपका ए नेक, और ये जो जा रहा है ये हो गया वी। ये आपका ए और वी, फिर ये जो प्लेट आ रही है इसे हम कहते हैं प्लेकेट, ठीक है। a v Plackett ये आपका गला हो गया, जो कि आपने देखा होगा ज़्यादातर कुर्तियों के अंदर दोस्तों बहुत ज़्यादा चलता है। बैक गला छोटा होगा तो उसमें आपका ये लुक आता है, यानी बैक से आपको गला डीप नहीं पहनना है, इसके अंदर तीन इंच पहन लें, चार इंच पहन लें, ठीक है, इससे ज़्यादा ना पहने, तो इसकी आपकी बहुत ही प्यारी लुक आने वाली है।
ये देखिए मैंने यहाँ प्रेस लगाया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फिनिशिंग, मैंने थोड़ा हाथ रख दिया। अब इधर वाली साइड में भी हम इसको ऐसे लगाएंगे और इधर भी हम प्रेस ऐसे लगा लेते हैं। आप देखेंगे दोस्तों हमारा गला जो है बेहतरीन तरीके से बैठ चुका है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ क्या करना है, कपड़े को ऐसे लेना है, सिंपल इसको ऐसे कर देना है, ठीक है। ये वाली जो साइड है इसको हम ऐसे रखेंगे। देखिए कहाँ पे कितना हिस्सा मुड़ रहा है, इस चीज़ का ध्यान रखना आपको, ऐसे रख देना है। और अब आपको इस जगह पे मैं पेन से निशान लगा के दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। ये चल भी नहीं रहा पेन, मैं चौक से लगा देता हूँ, तो पेस्टिंग पे पेन नहीं चल रहा था। ये देखिए, ये है आपकी यहाँ पे सिलाई लगेगी, यहाँ से लेके यहाँ तक। सिलाई कैसे लगेगी तो चलिए मशीन पर आपको सिलाई लगा के दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें रखना है और यहाँ लगानी है हमें सिलाई। और यहाँ पे ना इसको सिलाई एक बार लगा के पहले हम उतार देंगे, ठीक है। उतारने के बाद ना हमें यहाँ पे जायज़ा लेना है, यानी देखना है बिल्कुल सही सिलाई लगी है या नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे सिलाई लगने के बाद बिल्कुल ये सही लगी है। हल्की सी हम जड़ में और लगा लेंगे तो ये और मजबूती से सिलाई लग जाएगी। तो अब दोस्तों ये जो सिलाई लगाएंगे इसमें हम इसे पक्का करेंगे, बढ़िया से हल्का पक्का करेंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पे, और जड़ में सिलाई लगाते हुए जाएंगे और यहाँ पे अच्छी तरह पक्का करके इसको उतार देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से कटिंग कर लेना है और इस साइड में भी दोस्तों ओवरलॉक कर लेना है। और फिर मैं दोस्तों आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारा गला बिल्कुल फाइनल है। यहाँ पे हमने कंधे को कटिंग करके बराबर कर लिया। गले का जो डीप था दोस्तों वो हमारा पौने आठ हमने निशान लगाया था। आप देखिए हल्का सा मामूली बड़ा है क्योंकि ये प्लेट का है थोड़ा सा। और एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है इसके अंदर, थोड़ी सी फिनिशिंग दोस्तों मेरे से भी यहाँ पे ख़राब हुई है। मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो कपड़ा है ना आपका, ये कपड़े की तार आप देख रहे हो इस जगह पे मैं खींच रहा हूँ इधर से, तो ये जगह आपका थोड़ा उठ रहा है। थोड़ा टेढ़े होने की वजह से आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो ये वाली जो साइड है दोस्तों ये हल्की सी गोलाई मार गई। दोस्तों ये प्लेकेट में हमेशा बिल्कुल फिनिशिंग से सीधा होना चाहिए। आप देखेंगे इंची टेप जो मेरा रखा है इस तरीके से अगर ये सीधा होता तो इसकी लुक और प्यारी लगती। तो यहाँ पर आपका ए वी नेक पूरा का पूरा बढ़िया तरीके से बन जाता। और यहाँ पे आप देखेंगे मैं हल्का निशान लगा देता हूँ आपको समझाने के लिए। अब आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे आप देखें ये वाला हिस्सा सीधा है और यहाँ पे करीब एक सूत का फ़र्क हो गया, जिसकी वजह से आपकी प्लेट थोड़ी अजीब सी लग रही है। उसकी वजह मैंने आपको बता दी, कपड़े में ये आड़ापन है और थोड़ा हल्का सा यहाँ पे खिंच गया है। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी। और अगर आप इस तरीके से बनाते हो तो देखिए सिंपल में आपका कुर्ती में ज़्यादातर ये नेक चलते हैं, आपने देखा होगा रेडीमेड कुर्तियों में। और अगर आप ये पट्टी को कंट्रास्ट में लगा लेंगे तो और ज़्यादा बढ़िया है। और जैसे मैंने सवा इंच चौड़ी पट्टी लगाई है, ठीक है, यहाँ पे नाप के दिखाते हैं आपको, सवा इंच चौड़ी पट्टी है। आप चाहे तो एक इंच की भी लगा सकते हैं या डेढ़ इंच की भी लगा सकते हैं। उसी हिसाब से आपको अपनी कंधे से पूरा निशान नीचे तक लगाना होगा और सेम ऐसे बना लेना है। बहुत ही ईजी गला है दोस्तों ये। तो आपको ये नेक कैसे लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching.